हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मुकेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का safetechno पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fire bucket यानी आग बुझाने वाली बाल्टी के बारे में। दोस्तों, यह एक ऐसा उपकरण है जो आग लगने की स्थिति में आपकी और आपके संपत्ति की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, fire bucket साधारण सी दिखने वाली बाल्टी होती है, लेकिन इसका उपयोग आपातकालीन स्थिति में जीवन बचा सकता है। ये बाल्टी लाल रंग की होती है और उस पर सफ़ेद अक्षरों में fire लिखी होती है ताकि इसे आसानी से पहचाना जा सके। दोस्तों, fire bucket का उपयोग बहुत सरल है। इसे पानी या रेत से भरा जा सकता है। जब कहीं आग लग जाए तो इस बाल्टी का पानी या रेत आग पर डालकर उसे बुझाया जा सकता है। ये खासकर छोटी आग को बुझाने के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण, ज़्यादा प्रभावी होती है। दोस्तों, fire bucket को हमेशा तैयार और सही स्थिति में रखना बहुत ज़रूरी है। इसे साफ रखें और सुनिश्चित करें कि इसमें हमेशा पर्याप्त पानी या रेत भरी हो। साथ ही इसे ऐसे स्थान पर रखें जहां से इसे आसानी से निकाला जा सके। अब आपको साधारण बाल्टी और fire bucket में डिफरेंस कैसे मालूम पड़ेगा? तो दोस्तों, साधारण bucket का जो पेंदी होता है, बेस होता है, वो चपटा होता है और fire bucket का जो बेस होता है वो गोल रहता है। इससे आपको देखने से मालूम पड़ जाएगा कि ये fire bucket है, लिखा भी रहता है fire. तो दोस्तों, यह था हमारा आज का वीडियो आग बुझाने वाली बाल्टी के बारे में। उम्मीद है कि यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। याद रखें, सुरक्षा में कोई समझौता नहीं करना चाहिए। ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।